डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे exercise 11.2 का question number 4। Question number 4 की स्टेटमेंट है construct a triangle X Y Z in which angle Y equal to 30 degree, angle Z equal to 90 degree and X Y plus Y Z plus Z X equal to 11 centimetre. हमें अब Question नंबर 4 की जो स्टेटमेंट है उसमें हमें दो एंगल गिवन है, एंगल वाई और एंगल जेड। हमें ट्रायंगल को बनाना है एक्स वाई जेड को। तो इस क्वेश्चन को हम कंस्ट्रक्ट कैसे करेंगे, ये हमारी जो exercise 11.2 है उसकी टाइप 3 है। टाइप 3 की स्टेटमेंट क्या है, to construct a triangle given its perimeter and its two base angle. Means हमें जो ट्रायंगल बनानी है उसका हमें पेरीमीटर गिवन होगा और उसके टू बेस एंगल गिवन होंगे। यही हमारे Question नंबर 4 में भी है। हमें दो एंगल गिवन है 30 डिग्री और 90 डिग्री, और जो इसका पेरीमीटर है X Y plus Y Z plus Z X equal to 11 centimetre. तो इसको बनाएंगे कैसे हम, हमको जो लाइन है बेस में वो एक्स वाई होगी, सॉरी वाई जेड होगी हमारी। वाई पे हमें एंगल क्रिएट करना होगा 30 डिग्री का और जेड पर हम एंगल कंस्ट्रक्ट करेंगे 90 डिग्री का, जो मीट करेंगे किस पॉइंट पे, एक्स वाई पॉइंट पे। हमें गिवन क्या है इसमें, एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स की वैल्यू हमें गिवन है। हम इसमें क्या करेंगे, जो हमें पेरीमेट-, पेरीमीटर की वैल्यू जो गिवन है हमें 11 सेंटीमीटर, जो एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स है उसको हम एक लाइन मान के चलेंगे, क्योंकि हमें इसमें बेस लाइन गिवन नहीं है। तो इसको हम लाइन क्या मानेंगे, पी क्यू या ए बी सी, हम ये मान सकते हैं इसको। तो अब हम स्टेप शुरू करते हैं इसके जो कंस्ट्रक्शन के हैं Question नंबर 4 के। तो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं Question नंबर 4 की कंस्ट्रक्शन। हमने सबसे पहले लाइन लगाई है P Q equal to 11 centimetre. जो हमने जो पेरीमीटर हमें गिवन था इस क्वेश्चन के अंदर उसके इक्वल हमने वो लाइन ली है। अब हमें दो एंगल गिवन थे 30 डिग्री और 90 डिग्री, वही हमने जो पॉइंट पी है उस पर हमें 30 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना है और पॉइंट के ऊपर हमें 90 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना है। तो स्टार्ट करते हैं हम कंस्ट्रक्शन इसकी। पॉइंट पी पर हम 30 डिग्री का एंगल बनाएंगे। 30 डिग्री के एंगल के लिए हमें जो एंगल 60 है उसका बाइसेक्टर करना होगा। तो पहले हम 60 डिग्री का एंगल बनाएंगे। जो हमारी फर्स्ट आर्क होगी वो होगी हमारी 60 डिग्री ये। अब हम इसको करना है बाइसेक्टर, तो इसी पॉइंट से हम एक आर्क और लगाएंगे और अब आर्क लगानी है हमें जो पॉइंट हमारा 60 डिग्री का आया है।
तो जो पॉइंट आया है हमारा, ये है हमारा 30 डिग्री का एंगल। इससे लाइन पास करेंगे हम तो वो हमारा क्या बनेगा, 30 डिग्री का एंगल। सेम हमें अब जो पॉइंट क्यू है उस पर हमें क्रिएट कंस्ट्रक्ट करना है एंगल 90 डिग्री। जो हमारी फर्स्ट आर्क होगी यहीं से हमें सेकंड, अब जो पॉइंट आया है ये है हमारा 90 डिग्री का एंगल। अब हमने जो एंगल हमें गिवन थे क्वेश्चन के अंदर 30 डिग्री और 90 डिग्री, वो हमने बना लिए। अब जो मेन स्टेप है इस क्वेश्चन को सोल्व करने का, इसको कंस्ट्रक्ट करने का, जो ट्रायंगल हमें बनानी है उसमें हमें जो एंगल जो हमने बनाए हैं उनका भी बाइसेक्टर करना होगा। जैसे हमने 30 डिग्री का बनाया तो इसका बाइसेक्टर क्या होगा, 15 डिग्री, और 90 का हमें क्या बनाना पड़ेगा, 45 डिग्री। तो अब हम वो स्टार्ट करते हैं। जो एंगल हमारा 30 डिग्री था इसी का बाइसेक्टर हमें क्या करना होगा, 15 डिग्री हमें करना होगा। तो जो हमारी कंपास स्टार्टिंग में जितनी ओपन थी हमें उतनी ही ओपन लेके चलनी है, ये जो हमने थर्टी, 30 डिग्री के एंगल के लिए हमने ली थी। तो वही पॉइंट हम जीरो से एक आर्क लगाएंगे और फिर हम 30 डिग्री से जो हमारी वैल्यू आई है, ये, ये पॉइंट हमें जो मिला है इसका यहाँ से, अब ये पॉइंट आया है हमारा 15 डिग्री। सेम अब हम 90 डिग्री का बाइसेक्ट करेंगे, वो हमारा होगा 45 डिग्री। तो हम जो 90 के लिए भी हमें क्या करना होगा, जो 0 डिग्री से हम आर्क लगाएंगे और एक 90 डिग्री से। अब जिस पॉइंट पे कट कर रही है अब जहां इन दोनों बाइसेक्टर ने 90 डिग्री के बाइसेक्टर ने और 30 डिग्री के बाइसेक्टर ने जहां आपस में इंटरसेक्ट किया है, वो पॉइंट हमारा क्या होगा, एक्स पॉइंट होगा। जो ये पॉइंट आया है हमारा जहां इन्होंने बाइसेक्ट किया है, इस पॉइंट को हम क्या नेम, नेम देंगे, एक्स। ये हमारा क्या पॉइंट आया है, एक्स पॉइंट आया। अब हमें वाई और जेड की रिक्वायरमेंट है, तो वाई और जेड कैसे आएंगे। अब हमारे जो हमने बाइसेक्टर किए हैं एक्स क्यू और एक्स और पी, अब हमें इनका भी बाइसेक्टर करना होगा। तो अब एक्स क्यू का बाइसेक्टर करते हैं। बाइसेक्टर अब हम फर्स्ट थ्री क्वेश्चन में सीख चुके हैं कि कैसे हमें बाइसेक्ट करना है। जो हमारी लाइन है उसके हाफ से ज़्यादा हमें कंपास को ओपन कर लेना है, जैसे ये है, तो इससे हमें आर्क लगानी है। फर्स्ट आर्क ये, और फिर यहीं से ये दो आर्क होगी हमारी, और फिर एक्स पॉइंट से भी। अब यहाँ जहाँ इन्होंने कट किया है इस लाइन को हम मीट कराएंगे। अब ये जो बाइसेक्टर आया है एक्स क्यू का, वो लाइन पी क्यू को एट पॉइंट जेड पर, ये पॉइंट आया है जो, ये पॉइंट क्या होगा हमारा जेड, इस पर इंटरसेक्ट करेगा। अब हम करेंगे एक्स पी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो एक्स से और पी तक की जो लेंथ है उससे हाफ से ज़्यादा हम क्या करेंगे, कंपास को ओपन करेंगे और दो आर्क लगाएंगे एक्स से, फिर हम पी से लगाएंगे। अब जो ये पॉइंट हमें मिले हैं इन परपेंडिकुलर बाइसेक्टर से, उनको हम ज्वाइन कराएंगे। और ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आया है एक्स पी का, ये कट करेगा पॉइंट लाइन पी क्यू को एट पॉइंट वाई पर, जहां इंटरसेक्ट किया है इसने इस लाइन को, वो पॉइंट क्या होगा हमारा वाई पॉइंट। अब हमें एक्स वाई जेड जो हमें ट्रायंगल बनानी थी उसमें हमें एक्स पॉइंट वाई और जेड हमें मिल चुके हैं। अब हमें क्या कराना है, एक्स को जेड से और एक्स को वाई से ज्वाइन करवाना है। तो एक्स से जेड को कराएंगे ज्वाइन और एक्स को करवाएंगे वाई से।
तो एक्स वाई जेड ये है हमारी रिक्वायर्ड ट्रायंगल जो हमें कंस्ट्रक्ट करनी थी क्वेश्चन नंबर फोर में। अब स्टार्ट करते हैं स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। जो फर्स्ट स्टेप था, draw a line segment P Q equal to x eleven centimetre X Y plus Y Z plus में जेड एक्स। जो पेरीमीटर हमें गिवन था ट्रायंगल के अंदर वो था 11 सेंटीमीटर, तो हमने वो पॉइंट किसके इक्वल लिया, पी क्यू लाइन के। तो पी क्यू लाइन हमने 11 सेंटीमीटर की ड्रॉ की थी फर्स्ट स्टेप में। सेकंड स्टेप क्या था, पॉइंट पी पर हमने एंगल कंस्ट्रक्ट किया था 30 डिग्री का और पॉइंट क्यू पर हमने एंगल कंस्ट्रक्ट किया था 90 डिग्री का। तो जो ये हमने एंगल बनाए थे, थर्ड स्टेप में हमने क्या किया था, बाइसेक्ट these angle, in angles को हमने क्या किया था, बाइसेक्ट किया था। Let the bisector of these angle intersect at point X. जो इनका बाइसेक्टर आया था, जो 30 डिग्री के एंगल का बाइसेक्टर हमने बनाया था, जो 15 डिग्री था और जो 90 डिग्री का बाइसेक्टर था, वो पॉइंट किस पर मीट करेंगे, एक्स पॉइंट पर मीट करेंगे। Draw perpendicular bisector of X P, जो एक्स और पी है उसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हमने ड्रॉ किया था टू इंटरसेक्ट पी क्यू, जिसने पी क्यू को किस पॉइंट पर, पॉइंट वाई पर क्या किया था, कट किया था। And bisector of X Q to intersect P Q at Z, जो एक्स क्यू का बाइसेक्टर था उसने इंटरसेक्ट किया था पी क्यू को किस पर, जेड पॉइंट पर। तो लास्ट स्टेप हमारा क्या था कि एक्स जेड को और एक्स और वाई को हमने क्या किया था, ज्वाइन किया था। तो ये हमारी रिक्वायर्ड ट्रायंगल है एक्स वाई जेड। अब हमें जो कंडीशन गिवन थी इसके अंदर, वाई की जो एंगल था वो 30 डिग्री था और जेड का एंगल था 90 डिग्री, और इनका पेरीमीटर, इन सब का सम एक्स वाई वाई जेड और जेड एक्स, इनका सम क्या है, 11 सेंटीमीटर। अब हम वो चेक करते हैं कि वो हमारा सही है या नहीं है। तो हम इसको प्रोटेक्टर से चेक करेंगे पहले कि जो वाई पर एंगल बना है वो 30 डिग्री है या नहीं। जो वाई पर है हमारा वो आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर कि जो एंग वाई पर जो हमारा एंगल बना है वो एग्जैक्ट 30 डिग्री आया है हमारा। और ऐसे ही हम चेक करते हैं पॉइंट जेड पर, जेड पर जो हमारा एंगल आया है वो भी क्या है, 90 डिग्री है। अब जो पेरीमीटर हमें गिवन था 11 सेंटीमीटर, अब हम उसको चेक करते हैं। जो एक्स वाई की लेंथ है हमारी वो है 4.5 सेंटीमीटर, वाई जेड की लेंथ है वो है 4 सेंटीमीटर, और एक्स और जेड की लेंथ है वो कितनी है, 2.5 सेंटीमीटर। तो हमारी जो थ्री लेंथ आई है, एक्स वाई की लेंथ, वो आई है 4.5, वाई जेड की लेंथ 4 सेंटीमीटर और जेड एक्स की लेंथ वो क्या आई है 2.5। अगर हम इनका सम करते हैं तो इक्वल कितना आएगा हमारा 11 सेंटीमीटर। तो हमारे जो ट्रायंगल हमारी रिक्वायर्ड थी एक्स वाई जेड वो हमारा एग्जैक्ट construction हमारी बनी है। तो आप इस चैनल पर नाइन्थ क्लास का कंप्लीट सोल्यूशन देख सकते हो। इस चैनल से जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.